दोस्तों, महुआ मोइत्रा जी को कौन नहीं जानता है। अगर आप देखें तो पिछले कुछ दिनों से अलग-अलग कारणों से न्यूज में रही हैं। फिर वो पार्लियामेंट में आपत्तिजनक शब्द का प्रयोग करना हो, शायद आप समझ जाएंगे, मैं तो नहीं बोल सकता, लेकिन आप तो समझदार हैं, आप तो पार्लियामेंट में किस प्रकार से अनपार्लियामेंट्री शब्द का कोई प्रयोग कर सकता है वो तो आप देख सकते हैं। तो इससे पहले भी इन्होंने प्रयोग किया, इनसे पूछा गया इस प्रकार के शब्द को आप क्यों इस्तेमाल कर रही हैं, तो इन्होंने अपॉलजी भी नहीं दिया और कहा कि जो सेब को सेब बुलाना सही है, एप्पल को ही मैं एप्पल बुला दिया, I am just calling an apple as an apple. तो अब यहां पर दोस्तों एप्पल पे मैं जोर दे रहा हूं क्योंकि एप्पल का कनेक्शन आज निकलने वाला है। क्या निकलने वाला है जल्दी आपको बताऊंगा, लेकिन वो एप्पल जो आपके मेरे जैसे लोग जिसको खाते हैं वो भी सही सीजन आने पे उस एप्पल की बात नहीं कर रहा, मैं कर रहा हूं यहां पे अमीरों के एप्पल की बात बात करूंगा। दोस्तों जी हां, अमीरी से याद आया, यही वो व्यक्ति हैं जो कि अगर आप देखें तो लाख, सवा लाख, डेढ़ लाख का बैग रखती हैं पार्लियामेंट में और उसके साथ गरीबी पर सवाल भी करती हैं। बात सिर्फ इतनी नहीं है, ये अगर आप देखें तो लाइव शो में आके इस प्रकार से मिडिल फिंगर वगैरह भी दिखाती हैं। अब दोस्तों यहां तक तो इस सबको पोर्ट्रे किया जा रहा था, क्या केवल मर्द गाली दे सकता है, मैं नारी हूं इसलिए गाली नहीं दे सकती, तो ये एक प्रकार का फीमेल एम्पावरमेंट पोर्ट्रे किया जा रहा था। तो अब तक तो चीजें लाइट हार्टेड थी, चल रही थी, लेकिन अब महुआ मोइत्रा जी बुरे तरीके से फंस रही हैं। इन पर ऐसा आरोप लगा है कि ये प्राइवेट कंपनी से, कौन सी वो कंपनी है उस पर भी बात होगी, उससे पैसे लेकर अडानी ग्रुप और मोदी सरकार पर वार किया करती थी। दोस्तों आप लोगों ने कहावत सुनी होगी, घर का भेदी लंका ढाए। सबसे पहले दोस्तों तो कुछ इस प्रकार की इनकी तस्वीरें आती हैं महुआ मोइत्रा जी की, और इसके बाद अब ये न्यूज सामने आता है। दोस्तों इन तस्वीरों में तो वो कह रही हैं कि बंगाल की विमेन को मालूम है कैसे एंजॉय करना है लाइफ, पॉइंट वेल टेकन, लेकिन ये कैसे अब आप जस्टिफाई कीजिएगा क्योंकि आपके ही घर के भेदी ने आपका लंका ढाया है। क्या है ये पूरा न्यूज? साथ ही साथ दोस्तों यहां पर हम एक और इंपॉर्टेंट एंगल पर बात करेंगे। दोस्तों आपके मेरे जैसे लोग यदि सड़क पर जाते हैं, हम कोई मान लीजिए सिग्नल तोड़ देते हैं गाड़ी पर बैठ के, स्कूटर पे बैठ के, और बहुत बार आप क्या करते हैं, हाथ जोड़ते हैं कांस्टेबल साहब को और बोलते हैं साहब सौ रुपया ले लीजिए और हमें जाने दीजिए। तो दोस्तों ये क्या है, ये एक क्राइम है, ये एक ऑफेंस है, ये नहीं करना चाहिए, है ना। ये प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के अंदर कवर होता है। आप एज एन ऑफेंडर भी फंसेंगे और जो पैसा ले रहे हैं वो भी एक प्रकार का क्राइम है। पर दोस्तों अगर हम बात करें हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स की, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज की, तो इनके पास होता है प्रिविलेज। आप इनको पैसे दें और उस पैसे के आधार पे यदि ये पार्लियामेंट में वोट करते हैं या उस पैसों के आधार पे यदि ये पार्लियामेंट में सवाल उठाते हैं तो वो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के दायरे में नहीं आता है, उनका पार्लियामेंट्री प्रिविलेज होता है।
अब उस पर भी कोर्ट में कुछ मसला चल रहा है, सेवन जज बेंच बैठी हुई है। तो महुआ मोइत्रा जी ने जो किया है ये अब सेवन जज बेंच के दायरे में भी आने वाला है, तो इस पर भी चर्चा करेगी, क्योंकि यूपीएससी और बाकी एग्जाम्स के लिए भी अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, और अगर आप स्टूडेंट नहीं है, है ना, बस ज्ञानवर्धक के लिए वीडियो देखते हैं तो आपके लिए तो बड़ा इंटरेस्टिंग न्यूज है ये। तो क्या एग्जैक्टली इन पर आरोप लगे हैं, कैसे घर के भेदी ने इनका लंका ढाया है, एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हुआ क्या है, बीजेपी के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उन्होंने एक्यूज किया है महुआ मोइत्रा को कि वो कैश लेती हैं, उसके बदले में पार्लियामेंट में सवाल पूछती हैं। अब इस पर दोस्तों मामला गर्म होता हुआ दिख रहा है, मिनिस्टर भी आ गए हैं, IT minister आके कहे this is shocking, shameful, और मिनिस्टर ने भी इसको अपना वॉइस लेंड किया है। इतना ही नहीं दोस्तों, यहां पे अडानी ग्रुप भी आ गया है कि हमको टारगेट किया गया है सिस्टमेटिक मैनर में। हिंडनबर्ग रिपोर्ट में काफी सारी बातें कोट की गई थी जिसमें महुआ मोइत्रा का भी रोल था, और वही अडानी ग्रुप भी कह रही कि अब समझ आ रहा है कि हमको किस प्रकार से टारगेट किया गया है। तो दोस्तों यहां पे Cash For Query scam में ये फंस रही हैं, महुआ गेट कहा जा रहा है। हालांकि ट्विटर पे अलग तरीके से ये ट्रेंड करती हैं, क्यों? इन्होंने एक गाली दे दी थी पार्लियामेंट में और उसके लिए स्टैंड की थी, तो उस प्रकार से आपत्तिजनक तरीके से ट्विटर में भी अब ट्रेंड करती हैं, जो कि मैं नहीं बोलूंगा। इन्होंने वो गरिमा रखी ना रखी हो, मैं तो वो रखूंगा। अब यहां पे अगर आप देखें तो ये तृणमूल की जो एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, कैश फॉर क्वेरी का मतलब हुआ कि ये सवाल पूछती हैं। हर पार्लियामेंटेरियन के पास कुछ टाइम अलॉट किया जाता है जिसमें वो जब हाउस सेशन में चल रहा है तो सवाल पूछ सकता है। सवाल अलग-अलग प्रकार के होते हैं, स्टार्ड क्वेश्चन, अनस्टार्ड क्वेश्चन, है ना। कुछ क्वेश्चन का ओरल आंसर देना होता है तो कुछ क्वेश्चन का रिटन आंसर देना होता है। तो उसी प्रकार से ये भी सवाल पूछती थी। अब इसमें कोई बात नहीं है, हर एमपी को अधिकार है सवाल पूछने का, लेकिन अगर आप उस सवाल के बदले में पैसे ले तो, तो इन पर यह आरोप लग रहा है। अब मैं बार-बार कह रहा हूं, घर का बेदी लंका ढाया है। तो यहां पे दोस्तों बीजेपी एमपी निशिकांत दुबे जी हैं। अब इन्होंने क्या किया है, फॉर्मल, फॉर्मल कंप्लेन फाइल किया है। अब दोस्तों इस प्रकार का चीज आप चाहें तो पुलिस स्टेशन में जाके एफआईआर नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आप देखें तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने हाउस के प्रीसिंक्ट में, यानी जो हाउस है उसके परिसर में एक अनएथिकल प्रैक्टिस को अंजाम दिया है जिसमें पैसे लेके वो सवाल पूछ रहा है। तो इसलिए इन्होंने कंप्लेन कहां पे फाइल करेंगे, लोकसभा की मेंबर हैं तो लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी के पास जाके इन्होंने कंप्लेन फाइल किया है और कहा है इंक्वायरी कीजिए। कोई भी कंप्लेन होता है तो सबसे पहले इंक्वायरी होती है ना, आप भी एफआईआर करते हैं तो पुलिस वाले क्या करते हैं, इंक्वायरी करते हैं। तो वो इंक्वायरी यहां पे लोकसभा के स्पीकर करेंगे। और ये हुआ है और कहा है कि इनको इमीडिएट सस्पेंशन कीजिए। अब मैं बार बार कह रहा हूं घर का भेदी घर का भेदी लंका ढाए, इसलिए कह रहा हूं क्योंकि दोस्तों निशिकांत दुबे जी ने जो कंप्लेन फाइल किया है वो एक चिट्ठी के आधार पे किया है। ये चिट्ठी अगर आप देखें तो एक लॉयर के द्वारा लिखा गया है जो कि जय अनंत जी हैं। जय अनंत जी अगर आप बार एंड बेंच की बात करें, है ना, क्योंकि वो खुद भी वकील हैं, और बार एंड बेंच की बात करें तो इसमें महुआ मोइत्रा ने, महुआ मोइत्रा जी ने अगर आप देखें तो लीगल नोटिस भेजा है अपने पर्सनल फ्रेंड जय अनंत को। क्यों? क्योंकि कह रही जय अनंत जी ने जो लेटर लिखा है निशिकांत दुबे जी को, जिसके बेसिस पे पूरा का पूरा सब कुछ ये सब जो हुआ है वो सामने आ रहा है, महुआ मोइत्रा जी की रॉन्ग डूइंग सामने आ रही है, उसके लिए इन्होंने वकील साहब को ही लीगल नोटिस भेज दिया है। अब अगर बार एंड बेंच की बात करें तो ये बड़े ही पर्सनल फ्रेंड है। नीचे अगर आप देखें तो और भी तरीके से इनके रिलेशनशिप के बारे में बताया जा रहा है, लेकिन हमारे वो किसी काम का है नहीं, आप जानते ही हैं क्या होगा, लेकिन जो भी है आप पढ़ लीजिएगा। तो यहां पे अगर आप देखें तो इन्होंने कुछ खुलासा किया है महुआ मोइत्रा जी के बारे में अपनी चिट्ठियों में, जिसमें वो खुद कह रहे हैं I am the witness, और ये ये चीजें हैं, इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं, जाके पता लगाइए क्या क्या इन्होंने खुलासा किया है। आपको मैं चिट्ठी दिखाता हूं। तो दोस्तों यहां पे जिस बिजनेस हाउस की बात हो रही है वो है हीरानंदानी जी, Hiranandani group rather. Hiranandani group अगर आप देखें तो उनके कहे पे महुआ मोइत्रा जी ने इस प्रकार से काम किया है, ऐसा आरोप है दोनों पे, हीरानंदानी पर ग्रुप पर भी और महुआ मोइत्रा पर भी। दोस्तों इस वक्त ये आरोप है, तो आप इसको वैसे ही देखें कि ये आरोप है। अब जाहिर सी बात है इस पे इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और इसमें दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। तो क्या क्या आरोप है मैं आपको वही बता रहा हूं, तो आप भी इसको आरोप की तरह देखें इस वक्त। तो सबसे पहले हीरानंदानी जी के इंस्ट्रक्शंस मिलते थे महुआ मोइत्रा जी को, जिसके आधार पे वो स्पेसिफिक क्वेश्चंस पूछा करती थी। Number one. Number two, undersigned is also a witness. कौन है अंडरसाइन? वकील साहब हैं। कौन है ये? तो जय अनंत जी। तो Jai Anant ji is the witness, जिसके आधार पे इनको महुआ मोइत्रा जी को वैल्यूएबल गिफ्ट्स मिला करता था, जिसमें आईफोन था, डायमंड और एमराल्ड के ज्वेलरी थे, लग्जरी आइटम्स थे, जैसे कि आप अगर देखें तो स्कार्फ मिलता था, है ना, हर्मीज, हर्म्स कहते हैं, हर्मीज कहते हैं, मुझे नहीं मालूम, बता दीजिएगा भाई। तो scarf from Hermes, Louis Vuitton, 35 जोड़ी जूते, सेल्वेटोर फेरागामो के, मुझे नहीं मालूम क्या है ये, कौन सा ब्रांड है, मैंने नाम भी नहीं सुना है, सच कह रहा हूं। Dozens of bottles of expensive French and Italian, क्या है भाई, वाइन्स है। Packets of luxury cosmetics Dubai से आया करता था, गुची का बैग आया करता था, क्रोकोडाइल लेदर का बैग आया करता था फ्रॉम बेरलूटी। दोस्तों मैंने नहीं सुना इन ब्रांड का नाम, सच कह रहा हूं, लेकिन ये सब इनको मिलता था। कहां से आता था? आप अगर देखें तो हीरानंदानी ग्रुप से आया करता था। और इसके लिए ये खुद विटनेस है, कह रहे हैं मुझे बुला लेना, ठीक है। अब इसके आगे अगर आप सुनिए, रेगुलर डिलीवरी हुआ करता था, कैश पैकेट्स, है ना, पैसों वाले पैकेट्स आया करते थे, रुपीज में भी कैश आता था। और इतना ही नहीं, अगर आप देखें तो पाउंड स्टर्लिंग में भी कैश आया करता था, ऐसा ये कह रहे हैं। अंडरसाइंड वन सौ, यानी कि वकील साहब खुद कह रहे हैं मैंने एक बार देखा। जय आनंद जी ने क्या देखा, तो सुनिए कि मोइत्रा जी के पास एक पैकेट था जिसमें बीस हजार पाउंड स्टर्लिंग था कैश के रूप में उनके सर्टेन रेसिडेंस में। इसके सिवा जो सैलरीज उनके स्टाफ मेंबर्स को दिए जाते थे वो भी अगर आप देखें तो इन्हीं से मिला करता था। इसके सिवा इन पर ऐसा आरोप है कि लोकसभा चुनाव जीतने के बाद श्रीमती मोइत्रा जी को नाइन बी टेलीग्राफ लेन में घर एलोकेट किया गया था। यह घर का हालत बड़ा ही खस्ता था, गवर्नमेंट एकोमोडेशन सही नहीं था, तो इस घर को पूर्ण रूप से रिफर्बिश करना, फिर से रीडिजाइन करना, ये सब का सब काम भी अगर आप देखें तो इनके लिए हीरानंदानी ग्रुप ने करके दिया था। एक्सटेंसिव डिजाइनिंग, टेक्निकल सपोर्ट, ये सब हीरानंदानी ग्रुप ने किया था। और इसके लिए अगर आप देखें तो कहां पे नाइन बी टेलीग्राफ लेन जो ऑफिशियल रेसिडेंस है, और इसके लिए जो बजट मिला, स्पेसिफिकेशन मटेरियल का हुआ, ये सब अगर आप देखें तो श्री हीरानंदानी हिमसेल्फ पेड, ऐसा इनका आरोप है कि हीरानंदानी जी से पैसे लेके घर को भी रिडिजाइन करवाया गया, सरकारी घर को। मतलब ये मान के आई हैं सरकारी घर में इतना खर्चा करवाएंगे, अब तो यहीं रहना है आजीवन। तो ये इनका कॉन्फिडेंस, ये कॉन्फिडेंस होता है, सच कह रहा हूं मैं। यहां पर तो सोचना पड़ता है भाई, है ना, कि अगले महीने भी किराया देना है तो अभी चेंज करवाएं कि नहीं करवाएं, अगले महीना यहां रहेंगे कि कहीं और जाना होगा, लेकिन ये कॉन्फिडेंस लेने लायक है। तो यहां सुनिए आगे की कहानी। अब अंडरसाइंड ऑल्सो विटनेस, यानी वकील साहब ने क्या विटनेस किया कि कुछ फोन कॉल्स होते थे श्री हीरानंदानी और श्रीमती मोइत्रा के बीच में, जिसके आधार पे अगर आप देखें तो उनसे कहा जाता था कि आप स्पेसिफिक क्वेश्चंस पूछेंगे, बदले में कैश मिलेगा और ये वैल्यूएबल्स भी जो ऊपर बताए गए हैं डायमंड वगैरह वो सब भी मिलेगा। अब आगे सुनिए, यहां पे वो कह रहे हैं कि दोस्तों ये कैश मिलेगा, वैल्यूएबल्स मिलेगा, ये क्वेश्चंस किससे डील करते थे? ऑयल एंड नेचुरल गैस का क्या सप्लाई भारत सरकार के द्वारा या कहीं से हो रहा है, पोर्ट्स के द्वारा हो रहा है, Paradip port, Dhamra port, policy क्या है यूनियन गवर्नमेंट की ई स्पोर्ट्स पे, आरबीआई की पॉलिसी क्या होने वाली है कमर्शियल रियल एस्टेट पे, कमर्शियल रियल एस्टेट लोन्स पे, एमएसएमई के तरफ क्या पॉलिसी होने वाली है भारत सरकार की, urea subsidies, communication, bandwidth, spectrum issues, इन सब पर इनसे सवाल पूछा जाया करता था कि आप पूछिए। साथ ही साथ स्टील और आयरन प्राइसेस की क्या कीमत होगी पूछिए, क्योंकि रियल एस्टेट सेक्टर पे इन सभी का बहुत ज्यादा प्रभाव होता है। इसके सिवा उनका अगर आप देखें तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के क्या-क्या पावर्स हैं उस पे भी क्लियर करें। इन सभी सवालों के द्वारा पर्पस बड़ा क्लियर होता था, ऐसा उनका कहना है वकील साहब का, कि जो प्रेजेंट रूलिंग गवर्नमेंट है उसको टारगेट किया जाए और क्रूशियल इंफॉर्मेशन Hiranandani के बिजनेस के लिए जो इस्तेमाल हो सके वो डायरेक्टली सर्विंग मिनिस्टर्स के द्वारा उन तक पहुंच सके वाया महुआ मोइत्रा जी। अब दोस्तों यहां पे उनका यह भी कहना है कि श्री हीरानंदानी जी के पास डायरेक्ट एक्सेस था श्रीमती मोइत्रा के लोकसभा के लॉगिन क्रेडेंशियल्स का। आप चाहें तो इसको आईपी डेटा लॉग्स के द्वारा देख भी सकते हैं कि इनका जो लॉगिन क्रेडेंशियल है वो श्री हीरानंदानी जी के पास डायरेक्ट एक्सेस होता था लोकसभा लॉगिन क्रेडेंशियल। इसके सिवा अगर आप देखें तो यहां पे आप देख सकते हैं कि जो पार्लियामेंट्री क्वेश्चंस पूछे गए हैं मोइत्रा, महुआ मोइत्रा जी के द्वारा, यहां पे अगर आप देखें तो इसके द्वारा श्री हीरानंदानी के पर्सनल एजेंडा को आगे बढ़ाया गया था। इसमें अगर आप देखें तो कुछ पार्लियामेंट्री क्वेश्चंस इस प्रकार से ड्राफ्ट किए गए थे कि सर्टेन लीगल एस्पेक्ट्स पर ध्यान दिया जाए, जिसमें श्री हीरानंदानी जी, यहां पे देखा तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पावर से रिलेटेड सवाल पूछा है, इसीलिए पूछा गया क्योंकि उनका कहना है श्री हीरानंदानी जी स्वयं रेवेन्यू अथॉरिटीज के द्वारा घिरे हुए हैं, क्योंकि उनका अगर आप देखें तो ऑफशोर ट्रस्ट में 60 मिलियन डॉलर कहीं पर कुछ अटका हुआ है, फंसा हुआ है, और इसीलिए आप अगर देखें तो पार्लियामेंट्री क्वेश्चन भी उसी तरीके से पूछा गया था कि इनकम टैक्स का क्या-क्या पावर हो सकता है, टैक्स अथॉरिटीज का क्या नहीं है। तो ये भी यहाँ पे कुछ आरोप आपको लगता हुआ दिख रहा है। इसके सिवा अगर आप देखें तो उनको 75 लाख रुपए का पेमेंट किया गया था श्रीमती मोइत्रा जी को, इन कैश मिला है 2019 के लोकसभा चुनाव के पहले, और ये प्रिज्यूम किया जा रहा है उनके द्वारा, वकील साहब के द्वारा, कि ये उनके चुनाव के लड़ने का खर्चा था, यानी चुनाव को उनका जो फंड कर रहा था वो हीरानंदानी ग्रुप थी, ऐसा उनका कहना है। आगे सुनिए, इसके सिवा अगर आप देखें तो उन्होंने कहा कि मैंने एक कॉन्वर्सेशन सुना है, एक बातचीत सुनी है, जिसके अंतर्गत श्रीमती मोइत्रा जी और श्रीमती हीरानंदानी उन दोनों के बीच में 25 दिसंबर 2021 यानी क्रिसमस की रात थी 2021 की, गोवा में दोनों में बातचीत हुई थी कि अगला दो करोड़ रुपए का कैश का एक ट्रांच आने वाला है, यानी दो करोड़ रुपए कैश में आने वाले हैं, जो कि श्री हीरानंदानी श्रीमती मोइत्रा को पे किए हैं इन मई 2021। फिर से सुनिए, यहां से देखिए, The undersigned also heard a conversation between Srimati Moitra and Shri Hiranandani approximately on 25 December 2021 in Goa pertaining to another tranche of rupees 2 crores in cash which were paid by Shri Hiranandani to Srimati Moitra in May 2021 for targeting Shri Gautam Adani and the Honorable Prime Minister in the Lok Sabha, in the international press, and to file complaints to SEBI, ED, DRI, Income Tax. अब सुनिए क्या हुआ, मतलब कि भैया 2019 में 75 लाख लिया और 2021 में मई में 2 करोड़ रुपए लिए। बदले में क्या सर्विस प्रोवाइड की गई? सर्विस ये दी गई कि आपको गौतम अडानी को टारगेट करना है, लोकसभा में प्राइम मिनिस्टर को टारगेट करना है, अलग-अलग जगह पे इंटरनेशनल प्रेस से बातचीत करनी है, SEBI, ED, DRI, income tax जहां हो सकता है वहां पे कंप्लेन फाइल करना है इस पैसे के बदले में। ये पैसा हवाला चैनल के थ्रू उन तक पहुंचा था। उनका एक क्लोज एसोसिएट है श्रीमती महुआ मोइत्रा जी का, जो भी ओडिशा से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं। दोनों ने मिलकर ये खिचड़ी पकाई है, ऐसा वकील साहब का यहां पर कहना है। इसके सिवा अगर आप देखें तो ये बड़ी आपको एप्पल, एप्पल याद है मैं कह रहा था, तो एप्पल वाली बात बताता हूं। तो श्री हीरानंदानी जी रेगुलरली श्रीमती मोइत्रा को latest model of Apple iPhone दिया करते थे। इतना ही नहीं, बाकी एप्पल के रिलेटेड एक्सेसरीज वगैरह भी उनको हाई एंड दिया करते थे। उनका कहना था कि जो फोन अंडरसाइन जो कह रहे हैं वकील साहब कह रहे हैं कि फोन जो अभी भी वो यूज कर रही हैं वो भी अगर आप देखें तो हीरानंदानी जी ने ही उनको गिफ्ट किया है। उनका कहना था कि वो बड़े पर्टिकुलर है हीरानंदानी जी और किसी फोन पर उनसे बात नहीं करते थे, वो केवल और केवल एप्पल पर ही ट्रस्ट करते थे कि इसमें जो कम्युनिकेशन है वो सिक्योर रहेगा, बाकी सब लीक हो सकता है। इसके सिवा सुनिए, इंफॉर्मेंट, उन्होंने खुद कहा कि उन्होंने विटनेस किया है कि एक सील्ड येलो एनवेलप में श्रीमती मोइत्रा के नाइन बी टेलीग्राफ लेन के रेसिडेंस में जुलाई 2019 की बात है, एक डोजियर आया था, एक एनवेलप आया जिसमें अडानी ग्रुप का बहुत सारा डॉक्यूमेंट उनको मिला, जो कि हीरानंदानी जी ने स्वयं भेजा था, है ना, sent by Shri Hiranandani personal assistant, उनके पर्सनल असिस्टेंट के द्वारा भेजा गया था। और फिर श्री हीरानंदानी ने श्रीमती मोइत्रा जी को कॉल किया, कहा कि you have to bring down Adani no matter what.
चाहे कुछ भी हो जाए अडानी को गिराना है, ऐसा उन्होंने कहा है। और इतना ही नहीं, इसमें अगर आप देखें तो उस वक्त श्रीमती मोइत्रा जी एप्पल का आईफोन एक्स मॉडल यूज किया करती थी, लेकिन उस फोन का जो ईयर रिसीवर पीस था वो टूटा हुआ था, इसलिए वो फोन में स्पीकर में उस वक्त बात कर रही थी। तो जितना भी फोन उस वक्त हो रहा था वो स्पीकर पे बात किया करती थी, इसलिए वो सुन पाए, जो भी उनके आसपास रहता था वो उनका कॉन्वर्सेशन उस वक्त सुन पाता था, क्योंकि उस पर उन पर भरोसा करती होंगी वकील साहब पे, तो इसलिए उनके सामने ये सारी बातें उन्होंने कर ली। ये कॉल अगर आप देखें तो Shri Hiranandani typically during office hours किया करते थे महुआ मोइत्रा जी को, सो that उनकी वाइफ जो है श्रीमती नेहा हीरानंदानी जी, इन सबसे उनको खबर ना मिले, ऐसा उनका कहना है, शायद उनको ऐसा लगता है। तो श्री हीरानंदानी जी की बात हो रही है कि वो 2019 की जो, जो बात है जब कहा कि have to take down Adani no matter what, ये उस वक्त की बात हो रही है जब आप अगर देखें तो हीरानंदानी बहुत ज्यादा दुखी थे। कारण क्या था अगर आप देखें तो बंगाल में एक लार्ज एनर्जी रिलेटेड कॉन्ट्रैक्ट उनसे छीन के अडानी ग्रुप के पास जा चुका था और इसलिए अब वो अडानी को टारगेट करना शुरू कर रहे थे। अब यहां पे उन्होंने दसवां पॉइंट देखिए क्या लिखा है, जो हिंडनबर्ग रिपोर्ट है उसमें डायरेक्ट रेफरेंसेस हैं उन सवालों के आधार पे जो कि उन कंप्लेंट्स के आधार पे जो मोइत्रा जी ने फाइल किया था अगेंस्ट the Adani group, यानी अडानी ग्रुप के खिलाफ जो जो डेटा पॉइंट्स ये जमा कर रही थी वही हिंडनबर्ग इस्तेमाल कर रहा था। निशिकांत दुबे जी ने कहा है जो इकसठ सवाल मोइत्रा जी ने पूछा है, कहीं ना कहीं आप अगर देखें तो उनमें से पचास वो सभी हीरानंदानी कंपनी के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए या फिर उसके इंटरेस्ट को प्रमोट करने के लिए पूछा गया है और साथ साथ rival business conglomerates like Adani group को गिराने के लिए किया गया है। तो दोस्तों ये क्या है, पूरा का पूरा कच्चा चिट्ठा है जो कंप्लेन हुआ है। अगेन आपको याद दिला देता हूं, इस वक्त कंप्लेन है, अब पार्लियामेंट्री कमेटी बैठेगी मोस्ट लाइकली, वो फर्दर आगे अब कंप्लेन को क्या करेगी, देखेगी कि कितना इसमें दूध का दूध पानी का पानी क्या होगा और सामने आएगा। अब यहां पे दोस्तों अडानी ग्रुप ने भी कह दिया है कि भैया देखिए महुआ मोइत्रा के इन जो आरोप है इससे यही पता चल रहा है कि कोई हमारे खिलाफ हमको नुकसान पहुंचाने के लिए ओवर टाइम काम कर रहा था। यहां पे दोस्तों जिन पे आरोप लगा है वो कौन है, हीरानंदानी ग्रुप है। दोस्तों हीरानंदानी ग्रुप, शायद आप लोग अगर मुंबई में पवई गए हैं तो आप लोगों ने ये आलीशान बिल्डिंग देखा होगा। इस बिल्डिंग को, इस पूरे इलाके को हीरानंदानी ने ही डेवलप किया है पवई में। तो हीरानंदानी अगर आप देखें तो इन्होंने स्टार्ट किया था एज अ कंस्ट्रक्शन, है ना, कंपनी। लेकिन आज के टाइम में अगर आप देखें तो health care, education, energy, hospitality, इन सब में ये डाइवर्सिफाई कर चुके हैं। और अब अगर आप देखें तो डेटा सेंटर्स भी बना रहे हैं, इनका योटा ग्रुप करके नाम से है, जिससे अगर आप देखें तो डेटा सेंटर बना रहे हैं, जिसमें अगेन ये अडानी के साथ ही कॉम्पीट भी करने वाले हैं। बाकी इनमें भी अगर आप देखें एनर्जी वगैरह में, तो इसमें भी वो डायरेक्टली अडानी ग्रुप से कॉम्पीट कर ही रहे हैं। अगर आप देखें तो हीरानंदानी ग्रुप में यहाँ पे आप देख रहे हैं फाउंडर इसके निरंजन हीरानंदानी जी थे। अब इन्होंने अपने पुत्र को अपना उत्तराधिकारी बना दिया है, जो कि दर्शन है, दर्शन हीरानंदानी। तो अब दोस्तों आते हैं अगले आयाम पे। तो ये दोस्तों अगर आप देखें तो पार्लियामेंट्री प्रिविलेज होता है, जो कि अगर आप देखें तो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 105(2 और 194(2 के अंतर्गत आता है। 105 अगर आप देखें तो ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लिए है, 194 अगर आप देखें तो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए है। ये क्या कहता है जरा पढ़िए, क्लॉज 2 क्या है आर्टिकल 105 का। कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उस पर अगर आप देखें तो वो किसी भी कोर्ट में उस पर प्रोसीडिंग्स नहीं होगी, किसी भी कोर्ट में उस पर फैसला नहीं लिया जाएगा। फिर वो पार्लियामेंट में या उसकी कमेटी में कुछ भी बोल रहा हो या किसी भी प्रकार से वोट कर रहा हो या फिर वो कुछ और भी करे विद इन the house में, उस पर अगर आप देखें तो कोर्ट जो है वो एक्शन नहीं ले सकता। ये क्या है, पार्लियामेंट्री प्रिविलेज है, आप चाहें तो इसको पढ़ लें। तो अब इसके पीछे पर्पस क्या होता है दोस्तों, अगर आप देखें तो सेपरेशन ऑफ पावर का डॉक्ट्रिन है। देखिए हम नहीं चाहेंगे कि हमारे पार्लियामेंटेरियंस कुछ भी पार्लियामेंट में बोलने के पहले डरें कि उन पर कोर्ट एक्शन ले लेगा या कहीं पर किस प्रकार का मुकदमा हो जाएगा, तो वो कहीं निर्भीक होके अपने बातों को रख सकें। इसके लिए अगर आप देखें तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं इम्यूनिटी दी जाती है पार्लियामेंटेरियंस को। अब दोस्तों यहां पे अगर आप देखें तो पास्ट में ऐसा ही केस हुआ था, जब साल 2000 की शुरुआत थी, मुझे लगता है उसी टाइम की बात थी, जब करीबन दर्जन भर से ज्यादा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पे आरोप लगा था कि वो पैसा लेके वोट करते हैं। अब उसके बाद मामला कोर्ट गया तो कोर्ट ने साफ साफ बोला, फाइव जज बेंच बैठा तो थ्री टू से कोर्ट ने कह दिया कि जिन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने घूस लिया, ब्राइब लिया और फिर उसके आधार पे वोट किया, उनको हम कहीं से भी अगर आप देखें तो प्रोसिक्यूट नहीं कर सकते। प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के अंतर्गत वो पब्लिक सर्वेंट हैं, लेकिन उन पर प्रोसिक्यूशन नहीं हो सकता, क्योंकि आर्टिकल 105 क्लॉज 2 साफ साफ बोलता है कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर वोट दे रहा है, कोई भी सवाल पूछ रहा है, कुछ भी कह रहा है, तो इसके लिए उस पर कोर्ट कहीं से भी एक्शन नहीं ले सकता, उसको प्रोसिक्यूट नहीं कर सकता। अब दोस्तों इसी मामले पे सेवन जज बेंच भी बैठ चुका है। सेवन जज बेंच ने फैसले के दौरान, अभी फैसला हुआ नहीं है, लेकिन सेंटर से अपनी राय मांगी थी। कुछ महीने, महीने भर की पहले की बात है, मुझे लगता है अभी अक्टूबर चल रहा है, तो या तो सितंबर एंड या फिर ये अक्टूबर, अक्टूबर स्टार्टिंग की ही बात है, पांच अक्टूबर, दस दिन पहले की बात है। तो उसमें सेंटर से पूछा आपका क्या स्टैंड है, क्या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पर एक्शन लेना चाहिए कोर्ट को या नहीं लेना चाहिए। तो सेंटर ने जानते हैं क्या कहा है, दस दिन पहले सेंटर ने साफ साफ कहा सेवन जज कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को कि देखिए जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस अवेलेबल हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज को, वो लेजिस्लेटिव हाउस के अंदर मिले हैं, उनको हम ब्राइबरी जैसे चीजों के लिए एक ढाल नहीं बना सकते कि ब्राइबरी को प्रोटेक्ट करें। अगर ब्राइबरी है, पैसा लिया और फिर वोट किया, पैसा लिया और फिर सवाल किया, तो उसके लिए ये इम्यूनिटी वो ढाल नहीं होगी। सेंटर का, सेंटर का साफ साफ कहना है कि देखिए भैया, जो पार्लियामेंटेरियन है जो कि इस प्रकार के कृत्य को अंजाम दे रहा है, वो पैसा तो सेंटर के प्रीसिंक्ट में नहीं ले रहा ना, वो मतलब हाउस के प्रीसिंक्ट में तो नहीं ले रहा ना, वो तो कहीं प्राइवेट में बात कर रहा है, वहां पे पैसा ले रहा है। तो अगर वो बाहर पैसा ले रहा है तो इसको पार्लियामेंट्री प्रिविलेज के अंदर आप क्यों कवर करते हैं? इस पर लगाइए प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट, हम आपके साथ हैं। ये सेंटर ने साफ साफ कहा है। अगर कोई ब्राइब लेके वोट करता है या ब्राइब के आधार पे सवाल पूछता है तो this is an act of bribery, उस पे प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट लगना चाहिए। वो पब्लिक सर्वेंट इस प्रकार के एक्शन को अंजाम दे रहा है। अब दोस्तों यहां पे कोर्ट आने वाले दिनों में फैसला बताएगी तो हमको भी और क्लैरिटी मिलेगी, लेकिन महुआ मोइत्रा जी इन शॉर्ट बुरे तरीके से फंस चुकी हैं। अब देखना यह है कि क्या सामने आता है इन्वेस्टिगेशन से। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी, काफी कुछ आपने सीखा होगा, काफी कुछ आपको जानने मिला होगा। तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ जरूर शेयर करें।